वेलकम टू माई चैनल टेली ओनलाइन क्लास आज के वीडियो में मैं आपको टैली की डेटा फाइल सी ए को कैसे भीजी जाती है और अवर्डिटर्स को कैसे हम सेंड करते हैं प्रोसेस आपको बताऊंगी tally की जो data file है वो आप normal backup लेके भी भेज सकते हैं जिसमें हमारी tbk file बनती है and directly जो आपकी data file है उसको भी zip करके भेज सकते हैं और सबसे safe जो है और easily restore भी हो जाता है data उसके through वही process में आपको बताऊंगी जैसे यह तो normally basic need ही है कि हर month हमें जब return file करनी होती है या फिर at the end of the year हमें audit करवाना होता है तो हमें CA या फिर auditors को अपनी data file send करनी पढ़ती है अपनी tally का data send करना पढ़ता है तो वही process आज हम करेंगे ध्यान से आप देखेगा जो भी मेरे channel पर new है वो channel को subscribe कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं alt y data पर आएंगे आप and सबसे पहले मैंने यहाँ पर company open की है national private limited company यहाँ पर आप देख सकते हैं इस company की जो data file है वो मुझे send करनी है suppose तो मैं क्या करूंगी सबसे पहल तो मैं data पर जाऊंगी and यहाँ पर मेरे को आने data path पर जैसे मैं data path पर आऊंगी तो मुझे पता चलेगा कि जो मेरा tally का data है वो मेरा कहां पर save हो रहा है c drive में user public tally prime data यहाँ पर मेरा पूरा data files पड़ी हुई है tally की अब मैं c drive पर जाऊंगी c drive में जैसे जाऊंगी यहाँ पर users पर आऊंगी and public में tally prime open करूंगी and यहाँ पर मेरा data folder है और यह सारी मेरी data files है आप देख सकते हैं यह सारी data files है it means कि मेरी जो tally में companies created है उन वो सब मेरे को यहाँ numbers से शो कर ली है but मेरे को जो backup लेना है मुझे जो data file share करनी है वो मुझे किसकी करनी है national private limited company की करनी है तो यहाँ पर मेरे को इसका number पता होना चाहिए तभी तो मैं वहाँ से उठा पाऊंगी उसकी data file तो यहाँ से इसका number जानने के लिए मैं क्या करूंगी मैं यहाँ पर company पर click करूंगी और यहाँ पर alt plus f3 से select company पर आप आ सकते हैं alt f3 से और यहाँ पर जब मैं आऊंगी national private limited यह मेरी company है तो आप देख सकते हैं 10107 यह मेरा company का number है जिससे मेरी data file save हो रही है 10107 इस data file को मुझे send करना है तो मैं क्या करूंगी मैं दुबारा से c drive पर जाऊंगी अपने data files open करूंगी and यहाँ पर मैं देखूंगी मेरे पास यह जो है data file है 10107 अब इस file को मुझे क्या करना है जिप करना है क्योंकि इस file के अंदर मेरी बहुत सारी files है right तो क्या करेंगे हम इसी में मैं जिप करूंगी तो काफी होचपोच हो जाएगा इसको मैं यहाँ से ctrl c copy कर रही हो and किसी भी other location पर जैसे इसी में tally prime वाले folder में मैंने यहाँ पर इसको paste किया ctrl v से and यहाँ पर इसको zip करेंगे क्योंकि यह तो folder है इसके अंदर बहुत सारी files है तो मुझे अगर इस पूरे folder को ही mail करना है तो मैं यहाँ पर right click करूंगी and यहाँ पर करूंगी compress to zip file इसके उपर click किया तो आप देखेंगे यह मेरी इस folder के zip file बन चुकी है इस folder की मेरी क्या बनी है zip file बनी है अब इस zip file को आप normally जैसे mail में attach file करते हैं वैसे ही same आप इसको attach कर सकते हैं तो उससे क्या होगा कि पूरी company का जो data है वो आपके CA या auditor के पास चला जाएगा यह था सबसे safe तरीका जिसके through आप अपना data file को पैली की data file को send कर सकते हैं इसके अलावा अगर मैं backup के through करना चाहती हूँ तो alt wise से data पे आप आप सकते हैं और यहाँ पे backup पे click करते हैं जैसी अब backup पे click करते हो यहाँ पे आपको backup destination path दिखाते हैं यहाँ पर जो आप backup लेते हैं यह मैंने अल्रेडी वीडियो अप्लोड की हूई है backup लेने की अगर आप backup के through भेजते हैं तो यहाँ पे जो हम normal backup के through भेजते हैं तो हमारी tbk file बनती है ओकी तो आप दोनों तोना से कैसे भी data send कर सकते हैं बड़ जो safe तरीका है जिससे आपका other system में भी company easily restore हो जाती है वो आप यह वाला way to use कर सकते हैं जिसमें आप पूरी ही folder को zip करके send करते हैं ओकी तो process मैंने बता दिये अगर कोई भी आपको doubt है तो पूछ सकते हैं thank you thank you so much for watching this video